हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत करता हूं मैं Learning Zone में आपका। मेरा नाम है सुमित मिश्रा और मैं केमिस्ट्री का फैकल्टी हूं। आज क्लास नाइन्थ की NCERT का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक Rutherford Model मैं आपके लिए लेके आया हूं। Rutherford Model class ninth की साइंस NCERT का स्ट्रक्चर ऑफ एटम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आज हम समझेंगे कि Rutherford Model क्या है। चलिए Rutherford Model को समझने के पहले हम समझते हैं कि रदरफोर्ड कौन थे। रदरफोर्ड एक नोबेल प्राइज विनर साइंटिस्ट थे। उन्होंने 1908 में उनको नोबेल प्राइज दिया गया था। इन द ईयर 1908 उनको नोबेल प्राइज दिया गया था। ये नोबेल प्राइज उनको केमिस्ट्री की फील्ड में for the investigation to the disintegration of the elements के लिए दिया गया था और केमिस्ट्री में रेडियो एक्टिविटी के बारे में एक्सप्लेन करने के लिए उनको ये नोबेल प्राइज मिला था। नोबेल प्राइज अपने आप में वर्ल्ड का साइंस का सबसे बेस्ट अवार्ड माना जाता है जो अर्नेस्ट रदरफोर्ड को मिला था। इन्होंने जो Rutherford Model के बारे में जो आज हम बात करने वाले हैं उसमें एटॉमिक मॉडल कहा जाता है। उसको क्या कहा जाता है? Atomic model. रदरफोर्ड इंटरेस्टेड थे ये पता करने के लिए कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है। तो यही मॉडल चलिए हम समझते हैं। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यहां पर एक बॉक्स है और इस बॉक्स में ये बॉक्स रेडियो एक्टिव सोर्स है। तो Ernest Rutherford was interested in knowing how the electrons are arranged within an atom. Atom के अंदर में इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कैसे अरेंज है ये रदरफोर्ड पता करना चाहते थे। Rutherford design an experiment for this. उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट डिजाइन किया। ये जो आप एक्सपेरिमेंट मॉडल देख रहे हैं ये रदरफोर्ड का ही मॉडल है। इस मॉडल में ये बीच में उन्होंने गोल्ड फॉइल को रखा और यहां पर एक बॉक्स लिया। इस बॉक्स को रेडियो एक्टिव बॉक्स भी कहते हैं। इसे रेडियो एक्टिव बॉक्स इसलिए कहते हैं क्योंकि इस बॉक्स के अंदर, इस बॉक्स के अंदर कौन है? अल्फा पार्टिकल है। इस बॉक्स के अंदर कौन है? Alpha particle. अल्फा पार्टिकल एक रेडियो एक्टिव पार्टिकल होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स में तीन प्रकार के पार्टिकल्स होते हैं, अल्फा और होता है आपका बीटा और होता है गामा वेव्स। तो ये तीन चीजें होती हैं। तो अल्फा पार्टिकल एक रेडियो एक्टिव पार्टिकल है।
तो उसने ये एक्सपेरिमेंट, रदरफोर्ड ने ये एक्सपेरिमेंट, ये मॉडल लिया। ये जो आप देख रहे हैं ये एक स्क्रीन है जो डिटेक्टर का काम करती है। कैसे? जो अल्फा पार्टिकल जाएँगे और गोल्ड फॉइल से टकराएँगे, उसके बाद डिटेक्ट करेगा कि अल्फा पार्टिकल किधर की तरफ जा रहे हैं, किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, वो डिटेक्ट करने के लिए डिटेक्टर लगाया गया है। इसको जिंक सल्फाइड की स्क्रीन भी कहा जाता है, जेड एन एस की स्क्रीन भी कहा जाता है। तो moving alpha particle were made to fall on the thin gold foil. ये जो बीच में गोल्ड फॉइल है इसमें moving alpha particle, alpha particle कहां से कहां जा रहे हैं, इस प्रकार से अल्फा पार्टिकल की बौछार कर दी गई। किसके ऊपर? गोल्ड फॉइल के ऊपर अल्फा पार्टिकल की बौछार की गई। ठीक है, चलिए अब समझते हैं कि ये मॉडल और क्या बताना चाहता है। He selected a gold foil because he wanted a thin layer as possible. यानी उन्होंने गोल्ड की फॉइल इसलिए सेलेक्ट की क्योंकि वो पतली लेयर चाहते थे, बहुत थिन लेयर चाहते थे। ठीक है, this gold foil was about 1000 times thick, यानी वो काफी, अ, फॉइल काफी पतली थी। जैसे आप देखते हैं कि हमारे पास एल्यूमिनियम की फॉइल होती है जिसमें हम फूड को पैक करते हैं, वैसे ही कुछ फॉइल गोल्ड की ली गई थी इस एक्सपेरिमेंट के लिए जो यहाँ पर रखा गया था। Okay, now alpha particles are doubly positive charge helium ions. Alpha particle जो है उनका खुद का जो चार्ज है, अल्फा पार्टिकल जो है उनका खुद का जो चार्ज है वो चार्ज कैसा होता है? पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स है। और कैसे? डबली चार्ज, डबली चार्ज क्या थे? हीलियम के आयंस थे। हीलियम के आयंस के डबली चार्ज मतलब एक हेवी मास हो जाता है जिसका मास लगभग लगभग किसके बराबर है? 4 एटॉमिक मास यूनिट के बराबर होता है। यानी अल्फा पार्टिकल एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है और जिसका मास लगभग किसके बराबर है? 4 एटॉमिक मास यूनिट के बराबर होता है। और हीलियम आयन के डबली चार्ज पॉजिटिव के बराबर, यानी अल्फा पार्टिकल अगर मैं बोलूं कि ये अल्फा पार्टिकल है तो इसका मास 4u यानी यूनिफाइड मास के बराबर है। ओके, तो आप समझ सकते हैं यहां बौछार कर दी गई अल्फा पार्टिकल की किसके ऊपर? गोल्ड फॉइल के ऊपर। चलिए अब आगे समझते हैं। तो ऑब्जर्वेशन क्या हुआ, मतलब क्या ऑब्जर्व किया किसने? रदरफोर्ड ने गोल्ड फॉइल। तो देखो ये जो आपको येलो कलर के दिख रहे हैं ये एटम्स हैं, किसके? गोल्ड के एटम्स जो उस गोल्ड फॉइल में हैं। तो रदरफोर्ड ने जो ऑब्जर्वेशन किया, ये पाया ऑब्जर्वेशन में, आप इस डायग्राम में देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि अल्फा पार्टिकल्स बहुत सारे सीधे जा रहे हैं, कुछ टर्न होके चले जा रहे हैं और कुछ रिफ्लेक्ट होके आ रहे हैं। उसी चीज को, इस गोल्ड फॉइल को अगर माइक्रोस्कोपिक व्यू देखा जाए तो वो ऐसा दिखाई देता है, ये ऐसा दिखाई देता है। ये जो येलो कलर के हैं ये आपके गोल्ड के क्या हैं, एटम्स हैं। अब देखो क्या हो रहा है, ये सारे अल्फा पार्टिकल्स, ये सारे कौन हैं, अल्फा पार्टिकल्स हैं। ये जो सारे हैं आपके, ये अल्फा पार्टिकल्स हैं, ये अल्फा पार्टिकल्स, ये अल्फा पार्टिकल्स जा रहे हैं। अब आप देख सकते हैं कुछ अल्फा पार्टिकल बिना किसी डिफ्लेक्शन के क्या हो रहे हैं, सीधे चले जा रहे हैं, और कुछ अल्फा पार्टिकल्स जो है थोड़ा सा डिफ्लेक्शन उनमें मिल रहा है, यानी कुछ थीटा एंगल बनाते हुए यहाँ पर टर्न हो रहे हैं, और कुछ अल्फा पार्टिकल्स जो हैं वो थोड़ा सा ज्यादा टर्न हो रहे हैं, उनका थीटा एंगल जो है वो और ज्यादा है टर्न होने का, है ना। और आप ये भी पाएँगे कि कोई एकाध अल्फा पार्टिकल ऐसा भी होगा जो जाएगा, टकराएगा और बिल्कुल 180 डिग्री में क्या हो जाएगा, वापस आ जाएगा। तो ये ऑब्जर्वेशन मिला किसको, रदरफोर्ड को। चलिए पढ़ते हैं। Most of the alpha particle, most of the fast moving alpha particle passed through straight through the gold foil, यानी ज्यादातर अल्फा पार्टिकल कहां चले गए, सीधे चले गए बिना किसी डिफ्लेक्शन के। Some of the alpha particle were deflected by the foil by small angle theta. कितना एंगल ये देख सकते हैं, कुछ इस एंगल से मुड़े गए, ऐसे हो गए, कुछ थोड़ा ज्यादा मुड़ गए, ठीक है। और a very small fractions of alpha particle were deflected by 180 degree, यानी कि वो गए टकरा के कहां आ गए वापस 180 डिग्री में वो क्या हो गए, रिबाउंड हो गए। ऐसे पार्टिकल्स की संख्या बहुत कम थी। कितनी थी? बहुत कम। कितनी कम थी ये भी हम देखेंगे। Indicating that all the positive charge and mass of the gold atom were concentrated in a very small volume within the atom. देखो इस बात से हम क्या समझते हैं, indicating that all the positive charge and the mass of the gold atom were concentrated in a very small volume within the atom. इससे हम क्या समझते हैं? इससे हम ये समझते हैं कि एटम जो है वो बहुत बड़ा है, किसके कंपैरेटिवली? पॉजिटिव चार्ज, यानी कि all the positive charge and mass of the gold atom were concentrated in a very small volume within the atom. यानी अगर ये गोल्ड का एक एटम है तो इसके एक छोटे से हिस्से में पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज, पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज जो है वो कॉन्सेंट्रेटेड है।
ऐसा कह रहा है रदरफोर्ड, क्योंकि एटम के बारे में तब तक कुछ विशेष डिस्कवरी हुई नहीं थी कि एटम का मॉडल कैसा है। ये स्टार्टिंग Rutherford Model एक स्टार्टिंग एक्सपेरिमेंट्स में से एक है जो एटम को बताने के लिए था। यानी कि साइंटिस्ट लोगों को उस समय नहीं पता था कि एटम का स्ट्रक्चर एक्चुअली में कैसा है, एटम कैसा दिखता है, ये नहीं पता था उन लोगों को। इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, प्रोटॉन्स कहाँ होते हैं, ये सब कुछ नहीं पता था। तो रदरफोर्ड ने इस एक्सपेरिमेंट को करके ये पता लगाया कि अगर एटम इतना बड़ा है तो उसके सामने छोटी सी जो जगह है वहां पर कॉन्सेंट्रेटेड है कौन, न्यूक्लियस। उसको न्यूक्लियस आगे चल के उसने नाम दिया, बट फिलहाल यहां पर उसने ये बोला कि यहां पर पूरे एटम का पॉजिटिव चार्ज कॉन्सेंट्रेटेड है। अब ये बताइए कि पॉजिटिव चार्ज यहां पर क्यों कॉन्सेंट्रेटेड है? इसलिए क्योंकि जो अल्फा पार्टिकल जा रहा था वो अल्फा पार्टिकल भी खुद कौन सा चार्ज था? पॉजिटिव चार्ज था। और जाके वो सेंटर से टकरा के क्या हो रहा था? कुछ थीटा एंगल इधर मुड़ रहा था, कुछ थीटा एंगल उधर मुड़ रहा था, और जो पार्टिकल्स, जो पार्टिकल्स सेंटर पे नहीं टकरा रहे थे वही पार्टिकल्स कहां चले जा रहे थे? सीधे चले जा रहे थे। तभी तो उसने कहा कि एटम का ज्यादा, एटम बहुत बड़ा है और छोटे से हिस्से में क्या कॉन्सेंट्रेटेड है? पॉजिटिव चार्ज कॉन्सेंट्रेटेड है एटम का। ऐसा किसने कहा? रदरफोर्ड ने। तो आप समझ सकते हैं ये तीन ऑब्जर्वेशंस हुए रदरफोर्ड को अपने मॉडल में। गोल्ड फॉइल के छोटे-छोटे गोल्ड एटम्स को उसने स्टडी करके ऐसा पाया। ठीक है स्टूडेंट, ओके। अच्छा, अब यहां पर एक पॉइंट देखिए, on the basis of this experiment Rutherford put forward the nuclear model of an atom which had the following features. यानी इस एक्सपेरिमेंट से उसने अपने मॉडल को रिप्रेजेंट किया और बताया what are the salient features of this model. There is a positively charge centre in an atom called nucleus. क्या बोला? न्यूक्लियस। यस, रदरफोर्ड का नाम बेटा इसी न्यूक्लियस की डिस्कवरी के लिए लिया जाता है। एटम के अंदर जो पॉजिटिव चार्ज कॉन्सेंट्रेटेड है उसको न्यूक्लियस किसने कहा? रदरफोर्ड ने ही बताया कि वो पार्ट न्यूक्लियस होता है। एटम के बीच वाला पार्ट पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस होता है, ये रदरफोर्ड ने ही डिस्कवर किया था, उसी ने नाम दिया था। Nearly all the mass of an atom resides in the nucleus. यानी कि एटम, यानी कि जो एटम होता है आपका, एटम अगर इतना बड़ा है तो बीच में जो छोटा सा पार्ट है, इस पार्ट को उसने क्या नाम दिया? न्यूक्लियस नाम दिया। और ये पूरा न्यूक्लियस का चार्ज क्या था? पॉजिटिव चार्ज था, ऐसा उसने कहा। इस पॉइंट में वो यही एक्सप्लेन करना चाहता है। आगे क्या बोल रहा है? The electrons revolve around the nucleus in circular path. ये भी उसने कहा कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो सर्कुलर पाथ में इसके चारों तरफ क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व हो रहे हैं। उसने क्या कहा, इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ। तो ये जो पहला साइंटिस्ट था जिसने इस बात की पुष्टि की, इस बात को बताया कि हाँ भाई इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं किसके चारों तरफ, न्यूक्लियस के, एक पॉजिटिव चार्ज के। अब तक इस बात को कोई भी साइंटिस्ट एक्सप्लेन नहीं कर पाया था, पहला साइंटिस्ट था जिसने इस बात को अपने एक्सपेरिमेंट द्वारा समझाया। Point number three, the size of the nucleus is very small as compare to the size of the atom. यानी कि एटम के साइज के कंपैरेटिवली न्यूक्लियस का साइज जो है वो बहुत छोटा है। अब आप पूछोगे सर कितना छोटा है, तो मैं आपको बच्चों बता दूँ कि ये आप देख सकते हैं मेरे पीछे एक फुटबॉल ग्राउंड है और ये एक फुटबॉल है जो ग्राउंड में रखा हुआ है। अब देखने में ये बड़ा लग रहा है लेकिन फुटबॉल कितना होता है आप जानते हैं। अब आप बोलोगे सर आप फुटबॉल ग्राउंड क्यों दिखा रहे हैं, तो मैं आपको बता दूँ रदरफोर्ड ने ही ये कहा था अगर पूरा स्टेडियम एक एटम है तो उसमें रखा हुआ एक फुटबॉल न्यूक्लियस है। इतना डिफरेंस होता है एक एटम और न्यूक्लियस के बीच में। आप मेरी बात समझ गए होंगे स्टूडेंट। अगर पूरा स्टेडियम एक एटम है तो एक फुटबॉल स्टेडियम के बीच में रखा हुआ क्या है, न्यूक्लियस है। इतना डिफरेंस होता है न्यूक्लियस और एटम के बीच में। और उस छोटे से पार्ट में एटम के पूरा पॉजिटिव चार्ज कॉन्सेंट्रेटेड होता है और उसे क्या नाम दिया उसने, न्यूक्लियस नाम दिया। अपने उसी एक्सपेरिमेंट से पता किया। और एक बात बताई, उसने अपने मॉडल को किससे कंपेयर किया, उसने अपने मॉडल को सोलर सिस्टम से कंपेयर किया। किससे कंपेयर किया, सोलर सिस्टम से। उसने कहा जैसे सोलर सिस्टम के बीच में सन होता है वैसे ही न्यूक्लियस है, और उसके चारों तरफ जैसे प्लैनेट रिवॉल्व करते हैं वैसे ही इलेक्ट्रॉन चारों तरफ क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं। ये रदरफोर्ड ने खुद कहा था। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपके सामने मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मॉडल लेके आया था जिसका नाम है Rutherford model. Next NCERT based ऐसे ही कोई interesting topic class ninth class tenth से रिलेटेड मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए thank you. Learning zone platform में हम फिर से मिलेंगे एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you students.